हाल ही में कई ऐसे मामले सुनने में मिले जिनमें हार्ट अटैक की वजह से लोगों की मौतें हुई। कारण है आपकी खराब लाइफस्टाइल। लाइफस्टाइल में हो रहे बदलावों की वजह से दिल से जुड़ी बीमारियों का खतरा भी बढ़ता जा रहा है। डब्ल्यू एच ओ के डेटा के मुताबिक साल 2019 में कार्डियोवैस्कुलर डिजीज की वजह से 1.79 करोड़ मौतें हुई थी, जिसमें 85 परसेंट मामले हार्ट अटैक और स्ट्रोक के थे। इसलिए ये और भी ज़रूरी हो जाता है कि हार्ट अटैक के लक्षणों को पहचान कर जल्द से जल्द अस्पताल पहुंचा जाए ताकि जान बचाने में मदद मिल सके। बता दें कि महिलाओं और पुरुषों में हार्ट अटैक के लक्षण अलग-अलग होते हैं, लेकिन इसके बावजूद पुरुषों में लगातार हार्ट अटैक के मामले तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। चलिए एक्सपर्ट से जान लेते हैं इसके पीछे क्या है कारण।
तंबाकू का इस्तेमाल किसी भी रूप में, स्मोकिंग, वैपिंग या खैनी के रूप में, डायबिटीज़ का होना, हाई ब्लड प्रेशर का होना, हाई कोलेस्ट्रॉल का होना, ये चार प्राइमरी कॉज हैं जो कि डिफाइन हो गए थे अर्ली नाइनटीन फिफ्टीज़ में। ये कारण है। आप देख सकते हैं कि ये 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 ऐसे पेश लोग हमारे देश में कितने बढ़ रहे हैं। हाई ब्लड प्रेशर बढ़ रहा है, डायबिटीज़ बढ़ रहा है, स्मोकिंग और हाई कोलेस्ट्रॉल। दूसरे जो कारण है, जो इम्पोर्टेंट कारण है, वो है साइकोसोशल स्ट्रेस। आपको स्मोकिंग करना कोई ज़रूरी नहीं है, आप बिल्कुल दूर रहिए उससे, निकोटीन प्रोडक्ट से दूर रहिए। अगर आपके, और एक चीज़ और भी है इसके अंदर, मोटापा, obesity, metabolic syndrome, kidney disease, ये सब भी बहुत कॉमन है। तो डायग्नोसिस तो करवाइए अपना। और अगर आप, आप अपनी जीवन शैली को चेंज कर पाते हैं, और क्यों नहीं कर पाएंगे, तो डेफिनेटली हृदय रोग से भी बचेंगे। तनाव और दिल के दौरे का सीधा सीधा संबंध है, क्योंकि तनाव से हृदय गति बढ़ती है, हाई ब्लड प्रेशर हो जाता है और कुछ ऐसे नेगेटिव हार्मोन्स रिलीज होते हैं जो कि हृदय के अंदर धमनियों में ब्लॉकेजेस क्रिएट कर सकते हैं। तो तनाव आपको एसिडिटी भी करेगा, तनाव आपको स्ट्रोक भी करेगा, ब्रेन स्ट्रोक, तनाव आपको हृदयघात भी करेगा। ये बिल्कुल सीधा संबंध है। प्लीज़, इसीलिए हमारी <coughs> जो फिलॉसफी है योग की और मेडिटेशन की, जो कि हम भारतीयों ने सारे संसार को दी है, वो हमें अपने अपने को तो अपने अप्लाई करनी चाहिए कि भाई हम 10 मिनट योग करें, 4 किलोमीटर वॉक करें, शुद्ध खाना खाएं। तो यही एक जो चीज़ें हैं जो कि जिससे कि हम बच सकते हैं। हर व्यक्ति ये समझता है कि यार ये मेरे को नहीं हो गई, किसी और को होगी, वो देखो वो कितना भाग दौड़ कर रहा है, वो उसको होगी। ये साउथ एशिया में अपन लोगों को किसी को भी हो सकती है। तो अपने को अपनी रख रखाव करनी है। देखिए, पहले कहते थे अपन हरी वरी करी, वो हरी वरी करी आज भी कॉमन है, लेकिन हरी करनी भी पड़ती है। वरी ना करें, लेकिन एक इंट्रोस्पेक्शन तो करें, सोचें तो सही। और करी बिल्कुल भाई खान पान में जो हाई फैट डाइट से बिल्कुल अवॉइड करिए। अपना खाना इतना समृद्ध है, इतनी चीज़ें हैं, वेजिटेरियन है, वो जो भी हैं, तो हम खान पान को इम्प्रूव कर सकते हैं। और डेफिनेटली तीन चीज़ें जो अत्यधिक ज़रूरी हैं वो हैं रेगुलर एक्सरसाइज, योग का इस्तेमाल, रिक्रिएशन और एक चौथी चीज़ जिसको मैं कहूँगा एक पॉजिटिविटी। हर समय डिप्रेस्ड रहना, देखिए दिक्कतें हर एक बंदे को हैं, हर एक बंदा वो चीज़ अचीव नहीं कर पा रहा है जो चाहता है, लेकिन कर तो रहा है ना। तो एक पॉजिटिव एटीट्यूड से। और एक बात मेरा मानना ज़रूर ये है कि <clears throat> जो भी आपको चीज़ें पसंद हैं, म्यूज़िक सुनना या फ्रेंड्स के साथ घूमना या रिक्रिएशन करना या कुछ, ये चीज़ें डेवलप करिए। ये चीज़ें उतनी ही इम्पॉर्टेंट हैं जितनी कि आपकी जॉब है, और ये वो आपको तनाव से दूर ले जाएगी। आफ्टर ऑल आपने सवाल पहला यही पूछा था ना कि तनाव और हृदयघात में क्या, तो यही चीज़ है। तनाव कैसे कर घटाएंगे? आपकी जॉब इजी तो हो नहीं जाएगी, दस घंटे तो काम सबको ही, बारह घंटे तो काम सबको ही करना है, लेकिन उसका असर हम कम कर सकते हैं कि हम ब्रेक जो भी लें, पॉजिटिव बात सोचें, काम को एक मिनट दस मिनट के लिए पीछे रखें और फिर एकदम से अपने काम पे जुट जाएं। तो मेरा तो ये सिंपल फार्मूला है कि हृदयघात किसी को भगवान ने नहीं दिया है, ये हम लोग अपन अपन उस पर लेते हैं। और जैसा कि सवाल इन्होंने पूछा, जीवन शैली का क्या रोल है, जीवन शैली इसके अंदर सेंट्रल है।
उम्मीद करते हैं हमारी ओर से दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। कमेंट करके ज़रूर बताएं और हेल्थ से जुड़ी इस तरह की और भी वीडियोस के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब करें thehealthsite.com।